सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृतभाषा-शिक्षणस्य द्वात्रिंशत्तमे पाठे भवतां सर्वेषां हार्दं स्वागतम्। मित्राणि, अद्य वयं संस्कृतभाषाशिक्षणस्य द्वात्रिंशत्तमं पाठं पठिष्यामः। गतपाठे मया यत् कार्यं प्रदत्तं तत् भवद्भिः सर्वैः कृतं स्यात्। आइए मित्रों, पिछले पाठ में मैंने आपको जो कार्य दिया था, शब्दकोश दिया था और कुछ धातुएं आई थी और अव्यय थे और कुछ विशेषण भी थे उस शब्दकोश में। उस में जो मैंने आपको धातुओं के रूप बताए थे कि क्रुध्यति, द्रुह्यति, असूयति, ईर्ष्यति इत्यादि के रूप भवती के समान ही चलेंगे। आपने उनका लिख करके अभ्यास किया होगा। और मैंने आपको नियम बताया था कि ये चार नियम थे, उन नियमों को भी आपने ठीक प्रकार से समझ लिया होगा। अब उन नियमों का प्रयोग हम आज के अभ्यास में करेंगे। आप सभी को पुनः सूचना दे देना चाहता हूं। वैसे मैंने गत वीडियो में यह सूचना दे दी थी कि मित्रों, यूट्यूब चैनल की तरफ से अब देववाणी संस्कृतम् को एक कम्युनिटी ऑप्शन प्राप्त हुआ है। अब हमारा चैनल अच्छा ग्रो कर गया है, इसलिए यूट्यूब की तरफ से हमें यह यह कम्युनिटी ऑप्शन प्राप्त हो गया है। और यह कम्युनिटी ऑप्शन हमें संस्कृत सीखने और सिखाने में अत्यंत सहयोगी है। इसलिए आप अब इस देववाणी संस्कृतम् यूट्यूब चैनल का कम्युनिटी कॉलम कभी भी देखना न भूलें। उसमें मैं आपको बहुत चीज़ उपलब्ध कराता हूं और आगे कराऊंगा। इस चैनल में जो वीडियोज हैं उसके अतिरिक्त भी आपको वहां पर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपको मैं होमवर्क देता हूं, उस होमवर्क का आपको अभ्यास करना है।
मैं वहाँ पर हिंदी के वाक्य लिखता हूँ, आपको उन वाक्यों को कमेंट बॉक्स में संस्कृत में ट्रांसलेट करना है। फिर मैं अगले दिन उसी जो वाक्य मैंने दिए हिंदी के, उनका सही वाक्य लिख करके वहाँ पोस्ट करता हूँ, फिर आप अपना मिलाइएगा। वहाँ पर हमारा परीक्षण हो रहा है, अभ्यास हो रहा है। तो इसलिए आप सभी महानुभावों से मैं निवेदन करता हूँ कि इस चैनल का कम्युनिटी ऑप्शन आपको प्रतिदिन विजिट करना है। तो आइए मित्रों, अब हम अभ्यास आरंभ करते हैं। उदाहरण वाक्य देखिएगा। कृष्णः तस्मै दुर्जनाय क्रुध्यति, कुप्यति, द्रुह्यति, ईर्ष्यति, असूयति वा। एक बहुत सारी क्रियाएं, तो प्रत्येक क्रिया का हम हर बार अन्वय कर लेंगे। जैसे कृष्ण तस्मै दुर्जनाय, तो कृष्ण उस दुर्जन दुष्ट व्यक्ति पर क्रोध करता है। तो हमने नियम पढ़ा था कि जिस पर भी क्रोध किया जाता है तदवाची शब्द में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर दुर्जनाय, और हमने यह भी नियम पढ़ा था पिछले से पिछले पाठ में कि विशेष्य का जो लिंग और वचन होता है वही सर्वनाम का लिंग और वचन होता है। अब देखिएगा यहाँ पर घटित हो रहा है। सर्वनाम कौन है? तस्मै। तत्शब्द का चतुर्थी का एक वचन पुल्लिंग का ये सर्वनाम है। विशेष्य कौन है? दुर्जनाय। तो दुर्जन में एक वचन और चतुर्थी विभक्ति है, इसलिए तस्मै में भी चतुर्थी विभक्ति एक वचन हुई है। अब आपका नियम का यहां अभ्यास हुआ। इसी प्रकार से कुप्यति कोप करता है सबके साथ में, द्रोह्यति द्रोह करता है, ऐसे ईर्ष्यति ईर्ष्या करता है दुष्ट से, और असूयति उसमें दोष निकालता है उसके। नंबर दो, शिष्यः तस्मै गुरवे कथयति, शिष्य उस गुरु के लिए कहता है। यह भी हमने नियम पढ़ा था कि कथयति के साथ में जिसको कहा जाता है उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। अब आपको नियम स्वयं घटाने अच्छी प्रकार से। नंबर तीन, पुत्रः जनकाय निवेदयति, पुत्र पिता को निवेदन करता है। गुरुः शिष्याय शिष्यम वा उपदिशति, इसमें विकल्प था उपदेश के साथ में चतुर्थी भी होगी कभी द्वितीया भी होगी, तो एक हम कर सकते हैं, कभी चतुर्थी कर दें कभी द्वितीया कर दें।
तो गुरु शिष्य को उपदेश देता है। हिंदी में भी अपन बोलते हैं गुरु शिष्य को उपदेश देता है अथवा गुरु शिष्य के लिए उपदेश देता है। ठीक संस्कृत से ही आया है हिंदी में, ऐसे इंग्लिश में भी हम बोलते हैं। नंबर पांच, ज्ञानाय गुरुम नमति, ज्ञान के लिए गुरु को नमन करता है। तो इसमें कौन सा नियम घटा? जिस प्रयोजन के लिए क्रिया की जाती है, तो जिसके लिए की जाती है उसमें चतुर्थी। तो यहाँ गुरु को नमन कर रहा है शिष्य, किस लिए कर रहा है? मैं ज्ञान प्राप्त कर लूं, इसलिए ज्ञानाय में चतुर्थी कर दी। नंबर छह, स स्नानार्थम गच्छति, वह स्नान के लिए जाता है। तो यहाँ अर्थम का अर्थ था के लिए, और हमने नियम पढ़ा था कि अर्थम हमेशा अकेला प्रयोग नहीं होता, वो हमेशा किसी दूसरे पद के साथ में जुड़ करके समस्त पद बन के ही प्रयोग होता है। तो इसलिए इसका अर्थ हुआ वह स्नान के लिए जाता है। नंबर सात, त्वं भोजनस्य कृते अत्र आगच्छ। तो तुम भोजन के लिए, कृते का अर्थ के लिए था, और हमने यह भी नियम पढ़ा था कि कृते के साथ में षष्ठी होती है, तो भोजनस्य षष्ठी, भोजन के लिए, वह तुम भोजन के लिए यहां आओ, आगच्छ लोट लकार। नंबर आठ, तत् फलम तानि पुस्तकानि च अत्र सन्ति। वह फल और तानि पुस्तकानि च अत्र सन्ति, और वे पुस्तकें यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर वही नियम, सर्वनाम में विशेष के अनुसार ही लिंग और वचन होता है, इसलिए तत् फलम तानि पुस्तकानि। नंबर नौ, तानि पुष्पाणि सुंदराणि शोभनानि च सन्ति। वे फूल सुंदर और अच्छे हैं। नंबर दस, सह अत्र स्यात् त्वं स्याह अहम च स्याम। तो यहाँ सह, यहाँ विसर्ग छूट रहा है, आप विसर्ग को लगा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ह्रस्व आकार है, ह्रस्व आकार के परे रहते विसर्ग का लोप नहीं होता है। तो वह सह माने वह, अत्र माने यहाँ, स्यात् माने होना चाहिए, त्वम स्याह तुम होने चाहिए, अर्थात तुम्हें होना चाहिए, अहम च स्याम मुझे, और च माने और मुझे भी होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए च एक शब्द के बाद लगा है, परंतु हिंदी में हम उसके लिए और कहाँ लगाएंगे, पहले लगाएंगे। अब कार्य दिया जा रहा है आपको अनुवाद बनाने का। ये अनुवाद बनाने हैं आपको 24 सेंटेंसेस।
ध्यानपूर्वक आपको इसमें सभी लकार आएंगे और अभी तक जितने भी कारक आ चुके हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक और संप्रदान कारक, चार कारकों में से कोई भी कारक आ सकता है, यह अब आपको ध्यान रखना है और उसी कारक के अनुसार उसमें विभक्ति लगानी है। और अब पांचों लकार हमने पढ़ लिए हैं, इसलिए पांचों लकारों में से किसी भी क्रिया का यहाँ प्रयोग दिखाया जा सकता है, इसलिए वह भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिएगा अशुद्ध वाक्य और शुद्ध वाक्य। नंबर एक, चोरः सज्जनात् द्रुह्यति, ये अशुद्ध है। शुद्ध क्या होगा इसका? चोरः सज्जनाय द्रुह्यति। ये नियम आप घटाना उसमें। तम नृपम कथयति, यह अशुद्ध वाक्य। शुद्ध होगा तस्मै नृपाय कथयति। नियम आपको यहां पर भी घटाना है। नंबर तीन, ते पुस्तकानि सुंदराः, अब यह अशुद्ध है। क्यों अशुद्ध है आप विचार कीजिए। अशुद्ध इसलिए है क्योंकि हमने नियम पढ़ा था कि विशेष्य के अनुसार ही सर्वनाम में लिंग और वचन होते हैं, और यहाँ ते पुल्लिंग कर दिया और इसका विशेष्य क्या है? नपुंसकलिंग पुस्तकानि, और सुंदराः यह भी इसका विशेषण है, यह विशेषण है, तो विशेषण में हमने क्या कर दिया? पुल्लिंग कर दिया, और विशेष है नपुंसकलिंग। बहुवचन तो है दोनों जगह, परंतु लिंग भेद है इसलिए गलत है। सही होगा तानी पुस्तकानि सुंदराणि, तो तीनों में नपुंसकलिंग होगा। अब आपको एक कार्य और दिया जा रहा है, जो अभी हमने अनुवाद आपको दिए हैं 24 सेंटेंसेस, उसमें से ग विभाग, केवल ग विभाग को आज बदलना है। केवल ग विभाग को आपको बहुवचन में ही बदलना है, बस क ख को नहीं बदलना है। और वाक्य बनाओ, ये आपको शब्द दिए जा रहे हैं, इनके वाक्य बनाइएगा। रिक्त स्थान भरो, इन रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिएगा, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम चेक करेंगे। तो मित्रों, यह आज का अभ्यास पूर्ण हुआ। आप इस कार्य को कीजिएगा। और मैं आपको सूचना देना चाहता हूँ, अभी लगभग आठ, आठ, आठ या नौ या दस लेसन के बाद में मैं आपकी परीक्षा लूँगा। आपको बाकायदा यहाँ प्रश्न पत्र दिया जाएगा, क्वेश्चन पेपर।
आपको उस क्वेश्चन पेपर को करना है, फिर आपको उसका उत्तर पत्र भी प्राप्त होगा वीडियो के माध्यम से, फिर आपको मिलान करना है, फिर आपको चेक करना है कि कितने प्रतिशत मैंने संस्कृत भाषा सीखी। एक सिस्टमेटिक ढंग से हमको चलना है, सरल ढंग से हमको सीखना है, अपना परीक्षण भी करना है साथ साथ में, कहाँ हमसे फॉल्ट तो नहीं हो रहा कोई कहीं। तो अभी ये चार कारक हमारे होने वाले हैं, सभी छह कारक हो जाएंगे कंप्लीट अधिकरण कारक तक, फिर आपका एग्जाम लिया जाएगा। आप एग्जाम भी प्रसन्नतापूर्वक दीजिएगा और हमें बहुत खुशी होगी आप अधिक से अधिक प्रतिशत मार्क्स अचीव करें। तो आइए मित्रों, इस पाठ को यहीं विराम देते हैं। इति ओम शम।